दिवाली की रात लोग विदी विधान से मालक्ष्मी की पूजा अर्चना और वो सभी करम कान करते हैं ताकि उन्हें मालक्ष्मी की विशेश कृपा प्राप्त हो सके आप ही इस बार की पूजा की तयारी कर रहे होंगे पर क्या आप जानते हैं उन संकेतों के बारे में जिनसे ये पता चलता है कि मा लक्ष्मी की कृपा आपको मिली है उनके लिए पूरा वर्ष सुखन रहता है धन और सौभाग्य की प्राप्ति होती है दिवाली के रात उल्लू देखना बेहर शुप माना जाता है क्यूंकि उल्लू देवी लक्ष्मी का वहान माना गया है और मानता है कि दिवाली की काली अम्मवस्या की रात देवी लक्ष्म के चमक गई है आपकी किस्मत घर में प्रवेश कर जाए बिली को नाकारात्मकुजा का संचार करने वाली जीप माना गया है लेकिन दिपावली की राथ अगर बिली दिख जाय तो इसे स्थाही लक्ष्मी की साथ ही अगर दिवाली के रात बिली दूर्ट की जैत को यहां अच्छा संकेत माना जाता है। इससे यह संकेत मिलता है की घर में खुशियां आने वाली हैं। और यह धन वृत्विदी का सूचक है। दिवाली के दिन चचुंदर को धर में देखना शुप माना जाता है। माननेता है कि इससे घर में आधिक तंगी दूर होती है और पैसों का आगमन बना रहता है। केसरिया गाई के दर्शन दिवाली पर केसरिया गाई को देखना भी बेहर शुप माना जाता है। शगुन शास्त के अनुसार केसरिया गाय देवित्व का प्रतीक है और दिवाली की रात इसे देखने से सुक्ष अमृद्धी का आग्मन होता है इसलिए इस बार दिपाविली पर केसरिया गाय के दर्शन करें दिवाली के दिन शुक्ष अंकेतों में आटका हुआ धन मिलना भी शुक्ष अंकेत माना जाता है दरसल अगर इस दिन आपको गिरा हुआ या कहीं से आटका हुआ धन मिले तो इसे भी मालक्ष्मी की खृपा मानिये साथ ही इस दिन उपहार मिलना भी शुप शगुन है और इसलिए दिवाली के दिन एक दूसरे को उपहार देनी का रिवाज है दिख जाए अगर चुहा, सभी के घरों के आसपास चुहा अक्सर दिखाई देता है दिवाली की राच चुहे के दर्शन होना शुप संकेत माना जाता है